जी तो आप लोग देख सकते हैं बिहार के बाहु बली बिधायक अनंद सिंग का घोड़ा जो कि अनुपूर मेले में इस वार नहीं आया था मगर ब्रहंपूर मेले में आपको देखने को मिला है तो आए इन लोगों से जनकारी लेंगे कर मैं गौतम कुमार गौतम का ब्लोग चैनल में आप सभी दर्श को का हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम अभी मौजूद है ब्रहंपूर मेले के पास ब्रहंपूर मेला जहां पे बिहार के कौने कोने से लोग घोड़े लेकर आये हुए है वहीं पे अपने बिहार के छोटे कोने से रखे हुए अपने पास हो गया तो यह घोरा कौन सा नसल में है यह पंजाब नसल का घोड़ा है अगार इसकी कीमद जी क्या नाम है लाडला इसका लाडला नाम है जी और इसको तो आप लोग शेल कर लिए बेचने के लिए तो लाए नहीं होंगे है परदरशनी यह किमत की बात की जाए तो मार्किट में इसका कीमत क्या होगा सोलह सत्रा लाक विख्या के लिए प्रगेंट ही कि दूद दाहि और मकषन काझु की सुनिस बहुत कुच कुछ क्ना पशिए घटॉप पिछ जितना ऑप सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं अच्छा जानवर है उसका सारा चीज का देखवाल आप करते हैं देखवाल खाना पिना देखना मालिस करना अपना काम करना बस दूसरा गोड़ा इस गोड़े के बारे में आप लोगो को बताएंगे यह गोड़ा कितने दिनों से अभी धायक जी के पास इसको कहां से खड़डरी करके लाया गया है राजस्थान से राजस्थान का एक हिंच 5 feet 10-11 high ska घोड़ा है g66 good और इसकी चाल की बात किन तो इसका कितना रव्तार है चाल अभी चल रहा हुआ 32 34 34 रव्तार है अभी पो बूर्ण देख इख सकते हैं विदहायक जी का घोड़ा है दो होड़ा यहाँ पर और दर्शनी के लिए लाया गया है विक्री के लिए तो नहीं लाया गया है क्योंकि विधायक जी जानवर के काफी सोखीन है और कोई भी जानवर बेचना नहीं चाहते हैं खरिद भले ही लेते हैं चाहे हो कितना भी मांगाओ तो आप लोग देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से एक ये वाला घोरा रहा और दूसरा घोरा इस साइड में है जो कि दो लोग अभी घोरे को मालिस भी कर रहे हैं और विधायक जी काफी जानवर के सोखीन भी है